यहाँ मैं एक और दूसरा देखा, दिखाना चाहता हूँ, दूसरा पौधा। ये पौधा काफ़ी समय पहले लग रहा है मर चुका है, क्योंकि इसके ऊपर कुछ सेप्रोफाइट्स भी, दूसरे फफूंद भी उग गए हैं। इसको भी आप निकालिए, बड़े आसानी से निकल गया। और आप एक चीज़ इसमें निकालते वक्त देखिए कि इसका जो है जड़ देखिए कट गया, नीचे से टूट गया। और अगर सारी चीज़ों को बहुत गौर से देखिएगा तो यहाँ पे देखिए, यहाँ से ये पूरा कालापन शुरू हो गया है, काला आ गया है। तो आप सफ़ेद बैकग्राउंड में इसको शायद बेहतर से समझ पाएंगे। तो ये बीमारी शुष्क सड़न है, होली के समय में आती है। इससे पहले जब पुष्पन का समय था, थोड़ा दिन और पहले, पंद्रह दिन बीस दिन पहले, उस समय उकठा रोग आता था। हम लोग जनरली सबको उकठा बोल देते हैं, ये भी उकठा का ही एक प्रकार है। लेकिन आप पहचान जब कीजिएगा तो अलग-अलग तरह का इसमें सिम्टम दिखेगा, लक्षण दिखेगा। तो इस तरह से मैनेजमेंट करने के लिए भी आपको अलग से उपाय करने पड़ेंगे। जहाँ तक इस रोग का सवाल है, इसके लिए आपको या तो कुछ नहीं करना है तो थोड़ा सा लाइट इरिगेशन करना पड़ेगा, यानी कि थोड़ा सा आपको पानी खेत में डाल देना है, जिससे कि मिट्टी में थोड़ा सा ठंडक बना रहे। क्योंकि ये बीमारी जो है ज़्यादा जब तापमान बढ़ने लगता है उस समय ये बीमारी का प्रकोप भी बढ़ने लगता है। जैसा मैं कह रहा हूँ कि होली के समय में इसकी सिविरिटी बढ़ने लगेगी। तो इस समय कुछ नहीं करना है कि हल्का सा अगर पानी देने का सुविधा है तो आप लोग वैसा कर सकते हैं, और नहीं तो जहाँ पे भी आपको कार्बनडाजिम या बेविस्टिन दवाई है, जहाँ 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 जिस जिस पॉइंट पे आपको बीमारी दिख रहा है खेत में, उस पॉइंट पे आपको वो पानी स्प्रेयर के थ्रू ऊपर से नहीं नहलाना है, नीचे में जड़ के पास में इस पॉइंट पे पानी आ, पानी देना है। पानी के साथ कार्बनडाजिम या बेबिस्टिन मिला हुआ रहेगा, वो धीरे से इतना तक आपको पानी देना है कि चार पाँच इंच नीचे तक पानी चला जाए। ये करना है जहाँ बीमारी वाले पौधे लग रहे हैं। साथ ही साथ बीमारी वाले पौधे के आसपास के जितने भी स्वस्थ पौधे हैं वहाँ पे भी ये प्रक्रिया करनी है। इसका रेट होगा लगभग लगभग ढाई ग्राम, दो से ढाई ग्राम प्रति लीटर पानी। तो एक टंकी में पंद्रह लीटर अगर पानी आ रहा है तो करीब करीब पैंतीस से चालीस ग्राम तक आप उसमें ये दवाई मिला सकते हैं। तो इस तरह से इस बीमारी से हम लोग निजात पा सकते हैं। साथ ही साथ इसको अगर शुरू से अगले साल के लिए हमें अगर इसकी तैयारी करनी है तो शुरू से जब हम लोग इसकी व्यवस्था करेंगे तो हमको देर तक इसकी आ, ये प्रकोप झेलने से हम लोग बच सकते हैं। तो उसके लिए आपको सीड ट्रीटमेंट करना पड़ेगा, बीज को उपचार करना पड़ेगा। बीज को उपचार करने की विधि थोड़ी लंबी है, हम लोग कभी इसको बाद में डिटेल में करके दिखाएंगे और अलग एक वीडियो में बताएंगे। धन्यवाद।